Hi everyone, welcome back to exam special series. तो जैसे कि आप लोग को पता है कि मेरा नाम है गैलेक्सी परमार और मैंने बहुत सारे वीडियोस अपलोड किए हैं। I hope आप पक नहीं गए होगे, नहीं तो बहुत बच्चे बोलेंगे मैम कितने वीडियोस अपलोड कर रहे हो। बट I think ये लास्ट वीडियो हो जाएगा क्योंकि पाई डायग्राम लास्ट है। हाँ ठीक है, चलो देखते हैं। ज्योमेट्री में भी आपको बहुत सारे वीडियोस की जरूरत होगी तो मुझे बताना कौन कौन से टॉपिक के ऊपर आपको वीडियो चाहिए, ठीक है। चलो तो स्टार्ट करते हैं। हम लोग पाई डायग्राम कैसे बनाते हैं वो फटाक से एक बार देख लेते हैं। तो जैसे कि क्वेश्चन लेते हैं और मैं प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन पेपर लेना ज्यादा प्रिफर करती हूँ क्योंकि बोर्ड में कैसे क्वेश्चंस आते हैं उससे हमको आइडिया लग जाता है। अब यहाँ पे देखो, ये तो क्वेश्चन था ना, ये तो क्वेश्चन सिर्फ 2 मार्क्स के लिए था, लेकिन इसमें पाई डायग्राम बनाना नहीं था, सिर्फ पाई डायग्राम का टेबल बनाना था। तो क्या होता है ना, कभी कभी आपको सिर्फ पाई डायग्राम का टेबल बनाने के लिए भी आ सकता है। जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चन पढ़ो, क्या दिया है क्वेश्चन, ये दिया है the following table shows causes of noise pollution, find the measure of central angle for each. To draw a pie diagram. To draw a pie diagram बोला ना, इसका मतलब पाई डायग्राम बनाना नहीं है, आपको सिर्फ वो सेंट्रल एंगल का मेजर निकालना है, मतलब आपको सिर्फ सेंट्रल एंगल फाइंड करना है। To draw a pie diagram बोला मतलब आपको पाई डायग्राम एक्चुअली में बनाना नहीं है, तो ये समझ लेना क्वेश्चन को। 2 मार्क्स के लिए आया था, अगर ये 3 मार्क्स के लिए आता तो पाई डायग्राम भी हम बनाते, ठीक है। लेकिन मैं बनाने वाली हूँ इस क्वेश्चन के लिए पाई डायग्राम, क्योंकि मुझे आपको ये क्वेश्चन का मीनिंग भी एक्सप्लेन करना था और पाई डायग्राम भी बताना था। तो मैंने सोचा कि ये बच्चों को कंफ्यूजन होगा, बच्चे पाई डायग्राम बनाएंगे तो उनका टाइम वेस्ट हो जाएगा, तो पाई डायग्राम एक्चुअली में नहीं बनाना था। चलो आपको पता ही होगा कि क्या करना है, आपको 3 कॉलम्स बनाने हैं। तो पहला हमारा कॉलम जो होगा, सॉरी पहला कॉलम होगा हाँ, कि नॉइज पोल्यूशन के क्या क्या कॉजेज है। तो सबसे पहला कॉज है कंस्ट्रक्शन, फिर ट्रैफिक के वजह से होता है, फिर एयरक्राफ्ट टेक ऑफ लेते हैं तब, और फिर इंडस्ट्री के वजह से। ये सारे कॉजेज है नॉइज पोल्यूशन के। और इनके परसेंटेज यहाँ पे डिवाइड किए गए हैं कि कंस्ट्रक्शन के वजह से जो नॉइज पोल्यूशन होता है वो 10% का होता है, ट्रैफिक के वजह से जो नॉइज पोल्यूशन होता है वो 50% का होता है, ठीक है। ऐसे ऐसे करके यहाँ पे पूरा डेटा दिया है। हमको इसका सेंट्रल एंगल निकालना है और आपको पता ही है कि सेंट्रल एंगल का फॉर्मूला ये है, central angle is equal to number of score upon total number of score into 360 degree. आपको पता ही होगा अभी। तो पहले क्या करना पड़ेगा, हम लोग को total number of score find करना पड़ेगा। तो इनका टोटल स्कोर कितना है, अगर आप इन सबको ऐड करोगे ना ये सारे परसेंटेज को, तो ऑब्वियसली यहाँ पे मैं लिख देती हूँ लास्ट कॉलम है ना, सॉरी लास्ट रो, ये टोटल वाला रो बनाना, तो यहाँ पे ना 100% आएगा। यस ऑब्वियसली, क्योंकि 100% is the last है ना, तो सबका टोटल करना आप लोग, तो आपको 100% पक्का मिलेगा ही मिलेगा। चलो अभी आ जाते हैं सेंट्रल एंगल निकालते हैं सबसे पहले कंस्ट्रक्शन का। तो what is the formula of central angle, number of score. तो नंबर ऑफ स्कोर कितना है कंस्ट्रक्शन का, 10 है, तो बस 10 लिखो, परसेंटेज मत लिखना। Upon total number of score कितना है, टोटल नंबर ऑफ स्कोर है हमारा 100 है ना, ये टोटल स्कोर हो गया। इनटू क्या करना है, 360 डिग्री करना है, और बस इसको सॉल्व करो, आपको सेंट्रल एंगल मिल जाएगा। तो ये जीरो, ये जीरो कैंसिल, ये जीरो, ये जीरो कैंसिल, यहाँ पे आ गया हमारा आंसर, यहाँ पे ये 36, तो यहाँ पे आ गया 36। ये एंगल है ना, तो ये डिग्री में होगा, याद रखना, ठीक है। चलो आगे ट्रैफिक का सेंट्रल एंगल फाइंड करेंगे, तो ट्रैफिक का नंबर ऑफ स्कोर है 50 upon total number of score है 100 इंटू क्या हो जाएगा, इंटू हो जाएगा 360। तो ये कैंसिल, ये कैंसिल, ये कैंसिल, ये कैंसिल, और 5 इंटू 36 करेंगे तो यहाँ पे 36 इंटू 5 आएगा, तो 5 6 हो जाएगा, 5 6 30, 5 3 15, 16 17 18, तो 80 आ गया, ठीक है, मतलब 18 आ गया, सॉरी, तो 180 डिग्री। ओके, अभी देखो एक बात बताती हूँ, तुम लोग है ना थोड़ा सा है ना सब्र करना। जैसे कि यहाँ पे देखो मैं थंबनेल बना रही थी यहाँ पे, अच्छा हाँ यहाँ पे सुनो, ये देखो जो प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन पेपर्स है ना, जरा उसको देखना। मैंने आपको प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन पेपर का ये पूरा बंडल दिया है, पता है ना आपको, बंडल बोल रही हूँ, मतलब ये पूरे प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन पेपर मैंने चैप्टर वाइज अरेंज करके आपको दिए है। अच्छा, कभी कभी पाई डायग्राम सिर्फ बनाने नहीं आता है, कभी कभी क्या होता है ना ऐसे टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। देखो एक्टिविटी के फॉर्म में आ गया 3 मार्क्स के लिए, my God ये सेंट्रल एंगल के वैल्यूज को कंप्लीट करो। अरे भाई तुम लोग मतलब क्या ही बोले, अभी ये 3 मार्क्स आपको दिला देगा। उसके बाद देखो यहाँ पे ये वाला क्वेश्चन मैंने लिया है जो 2 मार्क्स के लिए आया था, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे मार्च 2019 में भी ये क्वेश्चन आया, एक्टिविटी के फॉर्म में आता है। तो यहाँ पे देखो ये 2 मार्क्स की एक्टिविटी थी, एक्चुअली में 2 मार्क्स की नहीं होगी, 1 2 3 4 5 6, 6 बॉक्सेज है ना, तो यानी कि ये कम से कम 3 मार्क्स की एक्टिविटी होनी चाहिए, ठीक है। तो ये मैंने प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन पेपर्स आपको दिए हैं, तो इसको जरूर आप लोग डाउनलोड किया ही होगा यार, अभी तो मतलब क्या ही बोलूं मैं। चलो हम बैक टू this. तो यहाँ पे एयरक्राफ्ट टेक ऑफ का कितना आएगा हमारा, देखो सेंट्रल एंगल, तो पहले आएगा ऊपर नंबर ऑफ स्कोर, इसका 15 है, upon total number of score into 360। तो ये जीरो ये जीरो हो गया कैंसिल। अभी यहाँ पे थोड़ा बच के यहाँ पे हम लोग इसको डिवाइड करेंगे 5 से, 5 2 ज़ा 10, 5 3 ज़ा 15, उसके बाद 2 1 ज़ा 2, 2 1 ज़ा 2, 1 बचा, 2 8 ज़ा 16, ठीक है। अभी कुछ बच्चे बोलते हैं मैम ऐसे हम लोग कट कर सकते हैं क्या? नहीं नहीं, ऐसे कट मत करना, दिखाना मत उन लोग कट करके, ये रफ में कट करना, ठीक है, क्योंकि अच्छा नहीं लगेगा वरना। तो 2 1 ज़ा 2, 2 1 ज़ा 2, 1 बचा, 2 8 ज़ा 16, हाँ, तो 3 इंटू 18 करना पड़ेगा, 18 इंटू 3 करेंगे तो 3 8 ज़ा हो गया 24, 3 1 ज़ा 3, 4 5, यानी कि 54 आ गया, तो ये 54 आ गया, ठीक है। चलो नेक्स्ट आता है हमारा 25, तो 25 अपॉन क्या हो जाएगा 100 इंटू क्या हो जाएगा 360, तो ये जीरो ये जीरो कैंसिल, 5 5 ज़ा 25, 5 2 ज़ा 10, फिर 2 1 ज़ा 2, 2 1 ज़ा 2, 1 बचा, 2 8 ज़ा 16, एंड 5 इंटू 18 करना पड़ेगा, that is 18 into 5, 5 8 ज़ा हो जाएगा 40, 5 1 ज़ा 5 प्लस 4 हो जाएगा 9, यानी कि 90 आ गया, ठीक है, हो गया, सब कुछ मिल गया। अभी देखो, अभी मैं आपको एक बात बताती हूँ, आपको कैसे पता कि ये आंसर राइट है कि नहीं राइट है, तो आप क्या करो, इन सबको ऐड करो, मतलब इसको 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 सबको ऐड करो। अगर आपको एडिशन के बाद क्या मिलता है, 360 डिग्री टोटल मिल रहा है ना, मतलब आप एकदम सही डायरेक्शन में हो, या आपका जो सेंट्रल एंगल के जो वैल्यूज आई है वो राइट है। जैसे इसको ऐड करते हैं, 180 प्लस 90 होता है 270, ठीक है। फिर यहाँ पे 54 और 36 को प्लस कर देंगे, 54 और 36 कितना हो गया, देखो ये 10 हो गया, ये 12 13 14 15 16, 16 आ गया और ये 360, हाँ बरोबर आया, मतलब 360 टोटल आ रहा है, मतलब we are on the right direction, ठीक है। तो चलो अभी मैं आपको पाई डायग्राम कैसे बनाते हैं वो सिखाती हूँ, और मैं आपको बुक में ही बताऊंगी ताकि आपके लिए भी अच्छा होगा। तो पहले आपको ये टेबल बनाना रहेगा, उसके बाद नीचे आपको ये नहीं लिखना है, ऐसे मैंने ये फॉर्मूला लिखा है, इसके नीचे आप मस्त एकदम पाई डायग्राम बना देना तो आपको पूरे मार्क्स मिल जाएंगे, ठीक है। तो चलो अभी यहाँ पे देखो, हाँ, लेकिन हाँ मैं क्या बोल रही थी, इस क्वेश्चन के लिए आपको पाई डायग्राम नहीं बनाना था, मतलब कि यहाँ पे बोला था सिर्फ आपको सेंट्रल एंगल फाइंड करना था, लेकिन मैं एक एक्स्ट्रा करा रही हूँ आपको ताकि आपको सब कुछ मिल जाए। अभी देखो मैंने ऑलरेडी एग्जाम स्पेशल सीरीज ये हमारी जो चल रही है इसमें मैंने ऑलरेडी बहुत सारे वीडियोस, ये देखो इतने सारे वीडियोस मैंने ऑलरेडी अपलोड करके रखे हैं, तो अगर अभी तक आपने वीडियोस नहीं देखे हैं तो ये एग्जाम स्पेशल सीरीज की मैं प्लेलिस्ट की लिंक आपको दे रही हूँ, तो उधर जाके बिंदास आप पूरा एक्सप्लोर मारो, छोटे छोटे वीडियोज हो गए उसको आप लोग 1.5x के स्पीड में देखोगे तो कम से कम मतलब 7-10 मिनट में आपके देख के भी हो जाएगी वीडियोस और आपका कॉन्सेप्ट रिवाइज हो जाएगा, ठीक है। और अपने दोस्तों के साथ जरूर ये वीडियो को शेयर करना। चलो बनाते हैं अभी पाई डायग्राम।
तो चलो अभी हम लोग बनाते हैं पाई डायग्राम। तो सबसे पहले क्या करना है आपको, यहाँ पे देखो ये हमारा आंसर शीट होगा, ठीक है। मैंने आपको यहाँ पे प्लेन पेपर पे करके दिखाया है, लेकिन आपका पेपर प्लेन नहीं होगा ऑब्वियसली, आपका पेपर जो होगा उसमें लाइन होगा, ठीक है। तो अभी यहाँ पे देखो हम क्या करेंगे, एक सर्कल बनाएंगे। सर्कल आप लोग कौन से भी रेडियस का बिंदास बना सकते हो, अगर आपको कोई स्पेसिफिक रेडियस लेना है तो वो भी ले सकते हो। जैसे कि कुछ बच्चे 3 सेंटीमीटर का रेडियस लेते हैं, कुछ बच्चे 4 सेंटीमीटर का रेडियस लेते हैं, बट मैं बोलूँगी अपनी मर्जी से कोई भी रेडियस का सर्कल बना दो, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये सर्कल हमने बना दिया, ओके। अभी आपको क्या करना है ना, एक मिनट, स्केल किधर गया, हाँ। तो अभी देखो अभी आपको क्या करना है ना, आपको है ना ये जो सेंटर है ना, सेंटर यहाँ से क्या करना है, एक रेडियस बनाना है, ठीक है। और किस तरफ बनाओगे, यहाँ पे जो हमारा ये राइट हैंड साइड है ना वहां पे बना दो, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, अभी ये एक रेडियस बनाएंगे। अगर ये जो हमारा रेडियस है ना वो थोड़ा टेढ़ा भी हुआ ना तो भी चलेगा, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसका टेंशन मत लेना। अब देखो यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक एक करके सारे एंगल्स बनाएंगे। सबसे पहले हम लोग बनाएंगे ये 36 डिग्री वाला एंगल, ठीक है। तो चलो बनाते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे देखो ये है हमारा प्रोटेक्टर। अब ये वाला जो प्रोटेक्टर का पार्ट है ना वो यहाँ पे आप रखो, सेंटर पे रखो, और ये जो हमारे प्रोटेक्टर की लाइन है ना वो इस रेडियस के ऊपर रखो, ठीक है, अच्छे से रखना। हाँ तो यहाँ पे देखो एकदम बढ़िया तरीके से रखा। अभी जाओ और देखो कि 36 डिग्री का एंगल कहाँ पे होगा। तो यहाँ से स्टार्ट करेंगे 0, 10, 20, 30, यहाँ पे बीच में आएगा 35, उससे एक कदम आगे होगा हमारा 36। तो यहाँ पे पॉइंट कर दो, ठीक है। मैंने कर दिया, आपको नहीं दिख रहा होगा पर टेंशन मत लो। अभी क्या करेंगे हम, ये जो सेंटर है ना, सेंटर से क्या करेंगे, यहाँ से अभी हम अपना दूसरा रेडियस बनाएंगे, ठीक है। यहाँ पे देखो यहाँ पे पॉइंट था तो मैंने ऐसे यहाँ पे रेडियस बना दिया, तो ये हमारा 36 डिग्री का सेक्टर बन गया, ठीक है। तो ये हमारा सबसे स्टार्टिंग में एक रेडियस होता है, उसके बाद ये हमारा सेकंड रेडियस। अभी ये जो हमारा सेकंड रेडियस बना है ना, ये जो हमारा सेकंड रेडियस है ना, तो अब यहाँ पे हमको अपना प्रोटेक्टर रखना है, ओके। तो यहाँ पे अभी हम प्रोटेक्टर रखेंगे, ये वाला पार्ट रखेंगे सेंटर पे, और ये वाली जो लाइन है वो भी हम सेकंड रेडियस के ऊपर रखेंगे ऐसे, ओके, ऐसे अच्छे से रख दो, तो एकदम बढ़िया तरीके से रख देना। रख दिया। अभी देखो हमारा तो सेकंड एंगल है ना वो कितना है, 180 डिग्री। ओ वाओ, तो 180 डिग्री देखो किधर आएगा, 0 इधर से स्टार्ट करेंगे ना, 0 10 20 30 40 50 60 70 90 100 110 120 130 140 150 एंड 160 170 180। हाँ जी यहाँ पे आया है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे मार्क करो, तो यहाँ पे मार्क कर दो, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या करेंगे, स्केल लेंगे और यहाँ पे ये जो हमारा सेंटर है यहाँ से अभी हम अपना ये हमारा थर्ड रेडियस बनाएंगे, ठीक है। ये फर्स्ट रेडियस, ये सेकंड रेडियस और ये थर्ड रेडियस, ऐसे ही हम लोग नाम दे रहे हैं। अभी देखो लॉजिक सी बात है कि ये हमारा 180 डिग्री होगा। देखो स्ट्रेट लाइन मिलता है, इसलिए बोला जाता है स्ट्रेट लाइन जो है ना उसका जो मेजर होता है वो 180 डिग्री होता है, ठीक है। अभी ये देखो ये वाला जो सेक्टर है इसका 180 डिग्री है। अभी नेक्स्ट क्या है हमारा 54 डिग्री और फिर 90 डिग्री है। तो अभी हम क्या करेंगे, देखो ये जो हमारा थर्ड रेडियस है ना, ये जो थर्ड रेडियस, अभी इसके ऊपर हम लोग क्या करेंगे, अपना प्रोटेक्टर रखेंगे। तो देखो ऐसे जा रहे हैं, देखो इधर से ऐसे ऐसे हम लोग क्या कर रहे हैं, एंटी क्लॉकवाइज जा रहे हैं, एंटी क्लॉकवाइज है ना, ऐसे घूम रहे हैं एंटी क्लॉकवाइज। तो अभी जब आप यहाँ पे अपना क्या करोगे, ये वाला पार्ट रखोगे, ये वाला पार्ट, और इस रेडियस के ऊपर ये वाली लाइन रखोगे, ये वाली लाइन, ठीक है। तो ऐसे, हाँ ऐसे थोड़ा सा अपने प्रोटेक्टर को कभी कभी उल्टा भी पकड़ना पड़ेगा, तो पकड़ो ऐसे। तो अभी तब जाके हम ऐसे जाएंगे ना, ऐसे, ओके। तो अभी यहाँ से कितना लेना है, 54 डिग्री लेना है ना, तो अच्छे से पकड़ो। ये देखो ये 0 10 20 30 40 50 और ये 55 इधर आएगा, उससे एक कदम पहले मतलब इधर, ये हमारा 54 डिग्री होगा। तो ये हमारा 54 डिग्री हो गया। तो ये अभी हमारा लास्ट रेडियस होगा। और देखो जो बचेगा ना वो 90 डिग्री होगा। और आपको दिख रहा है कि नहीं, ये देखो राइट एंगल दिख रहा है कि नहीं, अगर विश्वास नहीं होता है तो देखो यहाँ पे ये रखो अपना, यहाँ पे रखो अपना प्रोटेक्टर, और जो हमारा लास्ट रेडियस है वो ये है। तो अभी इसके ऊपर हम लोग रखने वाले हैं अपना यहाँ पे प्रोटेक्टर। और ये देखो ये 90 डिग्री है कि नहीं, इधर से लगा के इधर तक, इधर से लगा के इधर तक, ये देखो ये 90 डिग्री होगा, ये 90 डिग्री है, ठीक है। तो वो तो ऑटोमेटिकली होगा ही, टेंशन मत लो। तो ये हमारा देखो मस्त पे की पाई डायग्राम बन गया है। अभी यहाँ पे देखो, अभी ऐसे एंगल लिख दो, ये है 36 डिग्री, फिर इधर से लगा के इधर तक पूरा ये 180 डिग्री था, फिर इधर से लगा के इधर तक ये 54 डिग्री था, इधर से लगा के सॉरी ये 90 डिग्री को ऐसे सिंबल दे दो, ये 90 डिग्री है तो ये 90 डिग्री, ठीक है, हो गया। अच्छे से कर लेना, हाँ। और अभी हमारे नाम भी लिख देंगे कि 36 डिग्री जो है वो कंस्ट्रक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे this is construction. उसके बाद हमारा ट्रैफिक था, फिर एयरक्राफ्ट टेक ऑफ था, तो यहाँ पे होगा हमारा ट्रैफिक, ये ट्रैफिक है, ठीक है। ये हमारा aircraft take off, और यहाँ पे लास्ट हमारा इंडस्ट्री था, ओके, अरे अरे ऐसे लाइन वाइन मत मारना, जोश में मार दिया मैंने, बट ये हमारा एकदम परफेक्ट पाई डायग्राम रेडी है, आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। I hope आपको समझ में आ गया होगा अच्छे से। तो मैंने पूरे स्टैटिस्टिक के जो एग्जाम स्पेशल सीरीज है ना वो कंप्लीट कर दी है। Mean, median, mode, histogram, frequency, polygon और पाई डायग्राम सब कुछ मैंने आपको दे दिया है। लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, अगर आपको कोई स्पेशल वीडियो चाहिए तो एकदम टॉप पे डिस्क्रिप्शन पे जाना और एकदम टॉप पे आपको एग्जाम स्पेशल की जो प्लेलिस्ट है ना वो मिल जाएगी। वहां पे क्लिक करोगे ना तो बहुत सारे ऐसे छोटे छोटे वीडियोस मिल जाएंगे। और एक बात, वीडियो को प्लीज लाइक कर देना और सब्सक्राइब कर देना and help me to reach 100K subscriber very soon. Okay, see you in my next video. और आज हमारा 4 बजे सैम्पल पेपर सॉल्व होने वाला है, तो प्लीज जरूर लाइव सेशन अटेंड करना, ठीक है। 4 बजे मिलते हैं बच्चा पार्टी, सी you, bye.